देखिए बात हो रही है ClassificationOfMagneticMaterial, फिर वो मैग्नेट। अब जरा देखिए ध्यान से, हमारे पास जितने प्रकार के मटेरियल अवेलेबल थे हमने उन सभी मटेरियल्स को मैग्नेटिक फील्ड में रखा। इजीली अवेलेबल मैग्नेटिक फील्ड कौन सा है? सोलेनाइड। एक तो कोठरी तरीके का होता है, आराम से वो बेड में लेटा रहता है, हाँ, जैसे वो नहीं, वो, वो क्या होता है जिसमें वो एक मशीन होती है उसके अंदर वो सीटी स्कैन समझ लो, तो जो मटेरियल होता है उसको दिक्कत भी नहीं होती, उसे कहते बेटा जाओ, ऐसे बिस्तर बिछा दे, अंदर डाल दिया, बैठे रहो, कोई दिक्कत भी नहीं है। तो हमने अलग-अलग मटेरियल को मैग्नेटिक फील्ड में रखा और मैग्नेटिक फील्ड में रखने के बाद उसकी बिहेवियर को देखा, ठीक है, और उस बिहेवियर के नाम पर हमने प्रैक्टिकल करके देखा। उस बिहेवियर के नाम पर हमने सभी मटेरियल से तीन पा-, पार्ट किए, तीन बिहेवियर देखिए हमने, और तीन तरीके से उनके नाम तीन दिए। एक था डायामैग्नेटिक सब्सटेंस, एक पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस और एक फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। तो पहला है diamagnetic substance, diamagnetic substance, magnetic substance कहो या मटेरियल कहो वही है। दूसरा हमने जो क्लासिफिकेशन किया वो था पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, और तीसरा हमने जो इसका किया वो था फेरोमैग्नेटिक, बोलिए नहीं भाई, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस या मटेरियल जो भी आप कहें। डायामैग्नेटिक सब्सटेंसेस, सब्सटेंसेस बहुत सारे हैं, तो example paramagnetic substance, ferromagnetic substance. अब जरा इसका मतलब समझिएगा। <clears throat> हमने जब किसी मटेरियल को हम, ये मैग्नेटिक मटेरियल है मतलब लकड़ी नहीं रख देंगे उसके अंदर, जिसके अंदर मैग्नेटिक इफेक्ट क्रिएट हो सकता है, वो कुछ फर्क पड़ सकता है, उन्हीं को रखा गया है। लेकिन उनमें फर्क तीन तरीके से पड़ा। जरा देखिए ध्यान से, हम जब किसी सोलेनाइड में करंट फ्लो कराते हैं तो ये करंट की डायरेक्शन, अगर करंट अपना दाएँ हाथ की उंगलियों को वैसे मोड़िए जैसे करंट फ्लो हो रही है, तो जो अंगूठा होता है वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताता है। अंगूठा मतलब ये नॉर्थ पोल होता है, ठीक है। तो जब किसी मटेरियल को रखते हैं तो वो जो मैग्नेटिक फील्ड सोलेनाइड के अंदर का है वो उस मटेरियल के अंदर से एंट्री करेगा, करेगा, ठीक है। और मटेरियल के अंदर भी तो एटम्स हैं, उनके एटम्स बोले तो एटम्स के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं, अपने न्यूक्लियस के चारों ओर। इलेक्ट्रॉन दो प्रकार के मोशन कर रहे हैं, अपने न्यूक्लियस के चारों ओर चक्कर भी लगा रहे हैं और अपने एक्सिस के चारों ओर ऐसे भी कर रहे हैं जिसको कि स्पिन कहते हैं, ठीक है। तो वो जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो इनको क्या करता है, ये अपनी डायरेक्शन में अलाइन करने की कोशिश करता है। <clears throat> पढ़ा करो बेटा देखो, जैसे मैग्नेटिक फील्ड ऐसा हुआ, पढ़ा करो बेटा देखो, है लेकिन अपना काम करो, पढ़ा करो। एक ऐसे भी होते हैं, कल हाँ नहीं आपने सही कहा, कल से पढ़ेंगे।
एक ऐसे भी होते हैं, एक होता नहीं, हम अभी अभी शुरू करते हैं, हाँ बताओ क्या पढ़े। तीन तरीके के होते हैं ना, तो तीन तरीके के सब्सटेंस भी मिले। जब मैग्नेटिक फील्ड ने कहा भैया थोड़ा मैग्नेटिक फील्ड अपने अंदर क्रिएट कर लिया करो, तो एक सब्सटेंस ने कहा नहीं करेंगे, हैं अपना काम करो। एक वो हुए, एक ये हुए कल से करेंगे, अभी नहीं, आज नहीं, कल। और एक हुए जो फौरन शुरू कर देते हैं। तो उन्हीं मटेरियल के प्रॉपर्टी के नाम पे तीन नाम दिए, एक डायामैग्नेटिक, एक पैरामैग्नेटिक, एक फेरोमैग्नेटिक। अब देखिए डायामैग्नेटिक क्या होता है, क्यों होता है, बात की बात है। कुछ सब्सटेंसेस को हमने रखा मैग्नेट, वो मैग्नेटिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में हल्के से मैग्नेटाइज हो गए, मैग्नेटिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में। यानी मैग्नेटिक फील्ड ने क्या कहा, इधर की तरफ सभी मॉलिक्यूल चलो, सभी एटम चलो, सभी इलेक्ट्रॉन, ऐसा करंट फ्लो कराओ कि आपके अंदर मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में फ्लो हो। लेकिन उसमें क्या हो गया, इस डायरेक्शन शुरू हो गया, वो उसको अपोज कर रहा था। वही वाले थे, अपना काम करो, पढ़ी ना पढ़ी तुमसे मतलब। वो कौन से सब्सटेंस थे, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। मतलब when diamagnetic substance is placed in a magnetic field, then a feeble, feeble magnetism, यानी a very small magnetic field is created in the substance in the opposite direction. इसे अनुचुंबकीय कहते हैं, प्रतिचुंबकीय कहते हैं। Hindi में क्या कहते हैं, प्रतिचुंबकीय कहते हैं, ठीक है। वेन लिखिए, when diamagnetic substances are placed in a magnetic field, when a diamagnetic substance are placed in a magnetic field या in an external magnetic field, placed in an external magnetic field, <clears throat> then, then a feeble, feeble माने हल्का, फीवर ना लिखिएगा, F double E B L E, feeble magnetism is developed, feeble magnetism is developed inside the substances या inside the material, inside the material in the opposite direction of external magnetic field, in the opposite direction of external magnetic field, opposite direction of the external magnetic field. क्यों होता है इसके बारे में हम बात, बाद में बात करते हैं, ठीक है। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड मतलब जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड था जिसके अंदर वो सब्सटेंस रखे गए, उनके अंदर मैग्नेटिक फील्ड तो क्रिएट हुआ, लेकिन किधर हुआ, इन द अपोजिट डायरेक्शन। मतलब अगर एक्सटर्नल कहता है इधर नॉर्थ क्रिएट करो, तो वो कहते हैं हम उल्टा नॉर्थ क्रिएट करेंगे तुमसे, मतलब ठीक है, तुम पढ़ाने आए पढ़ाओ, अपना काम करो, बता रहे हो पढ़ो, नहीं पढ़ाएँगे। तो ये वाले हैं। एग्जाम्पल लिखिए, copper, lead, zinc, tin, gold, silicon etcetera. अब ये एग्जाम्पल बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है।
Copper, lead, zinc, tin, gold, nitrogen at STP, nitrogen भी ऐसा करती है। अरे एग्जाम्पल जो मन में आए सब थोड़ी जरूरी है आप सब लाइन से लिखो। कॉपर है, जिंक है, लेड है, टिन है, गोल्ड है, सिलिकॉन भी है, नाइट्रोजन है, वाटर है, सोडियम क्लोराइड है, बहुत सारे नाम है। अब क्यों होते हैं उसके बारे में भी बात बात करेंगे। समझ में आ गई बात। दूसरा लिखिए पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस, मतलब इनको जब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखेंगे तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में चुंबकित हो जाते हैं। नंबर टू लिखिए पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस। पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, एक बोलो नहीं, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस वो सब्सटेंस थे जिनको मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में हल्के से मैग्नेटाइज हुए। मैग्नेटिक फील्ड ने कहा इधर चलो, बोले चलते हैं, उधर चलना शुरू कर दिए। ठीक है, तो लिखिए paramagnetic substances are those, paramagnetic substances are those which develop, which develop feeble magnetization, which develop feeble, F double E B L E. मैं इसलिए नहीं लिख रहा हूं कि मेरी राइटिंग बड़ी गंदी है तो पता चला वो फीबल को फीवर पढ़ लो तुम, इसलिए हम बोले दे रहे हैं feeble magnetization in the direction of magnetizing field, in the direction of magnetizing field, in the direction of magnetizing field. Example लिखिए मैग्नीज। अब जिसको जिसको इंडिकेशंस मालूम हो केमिस्ट्री वाले वो उससे लिख दें, क्योंकि हम फिजिक्स वाले हमको सब इंडिकेशन नहीं मालूम, इसलिए हम पूरा बोल रहे हैं। Manganese, aluminium, chromium, manganese, aluminium, chromium, platinum, ठीक है। तो ये वो सब्सटेंस होते हैं, एक मिनट, जिनको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर वो, एक मिनट, अरे काहे इंडिकेशन जब नहीं आया तो लिख रहे हो प्लेटिनम लिखो ना, हैं, लेकिन याद कर लो प्लेटिनम बहुत अच्छा वो ऑर्नामेंट में भी यूज होता है ना, ठीक है। अब मान लिया शादी तय हुई तुम्हारी और तुम गए I want PT, अब तुमको मालूम ही नहीं है what is PT, नहीं ये तो पढ़ा लिखा नहीं है। अब तुमको I am educated, कहीं इसको पीटी नहीं मालूम, तो प्लेटिनम का सिंबल मालूम है, टेस्ट हो गया तो, तो आजकल लड़के तो कम पढ़ रहे हैं, लड़कियां ज़्यादा पढ़ रही हैं, तो टेस्ट तो उल्टा होगा, तुमसे पूछा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट लिखिए ferromagnetic, ferromagnetic substances, ferromagnetic substances. देखो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस को जब मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो वो हाईली मैग्नेटाइज हो जाता है, किधर, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, ठीक है। अब क्यों होता है वो बाद में बात की जाएगी। तो लिखिएगा ferromagnetic substances are those, ferromagnetic substances are those which develop strong magnetism, which develop strong magnetism in the direction of, in the direction of external magnetic field या in the direction of magnetizing field. Strong magnetism in the direction of magnetizing field, ये आपके फेरोमैग्नेटिक होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल लिखिए, आयरन, एग्जाम्पल है इसका आयरन, आयरन को I R नहीं लिखना, <laughs> हाँ, कोबाल्ट, निकल एटसेट्रा, बस इतने, ठीक है। अब ये तो हो गए आपके तीन प्रकार के सब्सटेंस। दोबारा सुन लीजिएगा, कुछ सब्सटेंस ऐसे हुए जिनको मैग्नेटिक फील्ड में जब हमने रखा, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में हमने क्या किया, सोलेनाइड में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट किया, करंट फ्लो करा के उसके अंदर सब्सटेंस रख दिया और उसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हुआ उसका बिहेवियर को हमने चेक किया, तो हमने देखा कि वो मैग्नेटिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब मैग्नेटिक फील्ड कहता है इधर जाओ, तो बोले हम तो उल्टा जाएँगे, हल्के से मैग्नेटाइज हुए। वो कौन से सब्सटेंस थे? डाईमैग्नेटिक। कुछ सब्सटेंस थे जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में हल्के से मैग्नेटाइज हुए, वो होते हैं पैरामैग्नेटिक, और कुछ हुए स्ट्रांगली होते हैं, वो होते हैं फेरोमैग्नेटिक। तीन प्रकार के स्टूडेंट भी होते हैं, diamagnetic student, paramagnetic student, ferromagnetic student. Diamagnetic student, teacher आया, अबे आ गया, ये भी आ गया साला, ये रोज आता है, <laughs> एक एक्सीडेंट भी नहीं हो जाता, ठीक है। भले आप मैथ अच्छा पढ़ाते हो वो अलग की बात है, ठीक है। <laughs> आ गया, आज नहीं आया, स्कूटर नहीं दिखाई पड़ रहा, बोले आया वो देखो खड़ा है, काहे से आया? बोले बस से आया। ये कौन सब्सटेंस है? डायमैग्नेटिक। आप क्लास में गए, आप बढ़िया पढ़ा रहे हैं, तो स्टाइल मार रहा है, मतलब आप कुछ भी बोल रहे हैं तो वो आपके अपोज में जाएँगे, ठीक है। दूसरे हैं चमचे वाले, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस। काम क्या है? जी sir, I have done forgotten the copy, अच्छा question I will do sir, I will do. और ये स्ट्रांगली होते हैं, मतलब ये पूरी आपकी जितनी एनर्जी आपकी टीचर की वो पूरी यूटिलाइज करेंगे, ठीक है। तो तीन प्रकार के होते हैं स्टूडेंट, तो तीन प्रकार के मेटल भी होते हैं। अब ठीक, अब क्यों होते हैं उसका रीजन मैं समझाने जा रहा हूं। तो सबसे पहले हेडिंग डालिए diamagnetic substances and its properties. अब बहुत ध्यान से समझिएगा, प्रॉपर्टी तो बाद में हम बात करेंगे, पहले इसको समझ लीजिएगा। देखिए, आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में चार प्रकार की क्वांटम नंबर्स। तो एक तो आपने पढ़ा कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है, यानी जिसको ऑर्बिट को बताता है। ऑर्बिट के अंदर सब ऑर्बिट्स होती हैं, S P D F. सब ऑर्बिट्स के अंदर सब सेल्स होती हैं। एस में एक सेल होती है, पी में तीन होती है, डी में पांच होती है और एफ में सात होती है। फिर उन सेल्स में हर एक सेल में दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, ठीक है, और उन दोनों का स्पिन किधर होता है? अपोजिट डायरेक्शन में होता है। हुंड्स लॉ क्या कहता है?
हाँ भाई भाई मान लिया तीन सबसेल्स हैं, तीन सीटें हैं, पी में कितनी सीटें हैं, कितने चैम्बर हैं, तो एक में कितने रह सकते हैं? आप एक में बैठे हुए हैं, दूसरा आया उसी में बैठे, क्या कहोगे? अरे उधर यार सीट खाली तो यहाँ का बैठ रहे हो, भाई उधर बैठो, जब सीट भर जाएगी तब दो दो बैठेंगे ना। तो देखिए जो आपके डाईमैग्नेटिक सब्सटेंस हैं वो सब्सटेंस ऐसे होते हैं जिनमें जो सबसेल्स होती हैं उनमें पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। कैसे पाए जाते हैं? पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। अब चूंकि बात तो जो अलाइनमेंट होना है, जो करंट फ्लो करना है, वो एक्सटर्नल ऑर्बिट वाले जो सबसे आउटर मोस्ट ऑर्बिट की हम बात करेंगे, तो एस पी डी एफ जो आप करें सबसे लास्ट वाला जो भी होता है, वन एस टू हो चाहे थ्री पी सिक्स हो, जो भी हो, उसमें पेयर में ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, अब जरा देखिए इन दोनों की बात करते हैं। एक एटम, एक एटम का ये इलेक्ट्रॉन, ये आपका सबसेल, उसमें दो इलेक्ट्रॉन, अपोजिट ओरिएंटेशन है इनका, अपोजिट स्पिन है ना। अब देखो ये इलेक्ट्रॉन का स्पिन इधर की तरफ है, तो जब इस इलेक्ट्रॉन का स्पिन इधर की तरफ है तो इसकी या इसकी वजह से करंट ऐसे फ्लो रही, मान लिया किसकी वजह से, एक इलेक्ट्रॉन का स्पिन एक डायरेक्शन में है, उसकी वजह से करंट ऐसे फ्लो हो रही है, तो ये मैग्नेटिक मोमेंट किधर क्रिएट करेगा, ये करंट, ये मैग्नेटिक मोमेंट, तो इसका मैग्नेटिक मोमेंट किधर क्रिएट होगा, ऊपर की तरफ। मैग्नेटिक मोमेंट बोले तो मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। और दूसरा इलेक्ट्रॉन की स्पिन किधर होती है, अपोजिट, अपोजिट होती है, तो ये करंट, तो मैग्नेटिक मोमेंट नीचे की तरफ। ये एक ही सबसेल की मैं बात कर रहा हूं, एक एटम उसका एक इलेक्ट्रॉन जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट के सबसे बाद वाली सबसेल के बारे में बात कर रहा हूं, जहां पर पेयर में इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो अब दोनों के मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन अपोजिट है, तो यानी कि इसका एम ऊपर की तरफ है, इसका एम, तो ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर देते हैं। तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट इसमें कितना होता है, नेट मैग्नेटिक मोमेंट इसमें जीरो होता है। समझ में आई बात? यानी कि डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के अंदर नेट मैग्नेटिक मोमेंट कितना होता है, जीरो होता है। पहली बात, उसके अंदर कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं होता है, पहली कंडीशन, ठीक है। तो ये तो हो गया जाकर के ये ऐसा बिहेव कर क्यों रहा है, अब इसके बारे में बात करते हैं। अब देखो ध्यान से, अब हमने इसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा, सावधान, हमने इसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड क्या कहता है, वो सभी एटम्स को अपनी डायरेक्शन में अलाइन करने की कोशिश करता है कि भाई हमारी डायरेक्शन में आ जाओ, यानी कि एक उस इस सब्सटेंस के अंदर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करने की कोशिश करता है, ठीक है। भाई मैग्नेटिक लाइंस पास होंगी ना इससे, यानी मैग्नेटिक फ्लक्स पास होगा। और लेंज लॉ क्या कहता है, कि जिस कारण से वो उत्पन्न होता है उसी का विरोध करता है। यही लेंज़ लॉ कहता है ना। बड़े होके पिताजी कहेंगे हमने क्या किया, बोले तुमने क्या किया, बता रहे हो हमने सब कुछ किया, हम ही पढ़े, हम देखो बन गए इंटेलिजेंट। वो तो किताब सेकंड हैंड खरीद लाए थे तुम, हम तो कारण नहीं लेके आओ, तभी एक न्यूमेरिकल छूट गया था बोर्ड एग्जाम में, <laughs> नहीं तो हम वो भी कर लेते हैं। ऐसे तो तीस नंबर आए थे, <laughs> सौ आते, वो सत्तर नंबर इसीलिए नहीं आए। ये लेंज रूल है कि जिस कारण से आप प्रोड्यूस हुए उसको अपोज करते हैं। वो इसलिए पिताजी भी अपोज कर चुके थे ना। पिताजी जब भी बैठेंगे तो बताएंगे हम बहुत बाबा ने सही किया नहीं काम को, उन्होंने बोला, हम तो इंटेलिजेंट होते। तो जरा समझिएगा, जब इसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो एक्शन क्या होता है, जरा सावधान। ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये, ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि भाई इधर की तरफ सभी एटम्स अलाइन हो जाओ। बहुत ध्यान से समझिएगा, अपोज करने का तरीका क्या होता है, जो हम करें उसमें चेंज करोगे तो उसको अपोज करेंगे। हम्म? हमने कहा बस बेटा मत पढ़ा करो, हैं बड़े हम तो चार सवाल लगे हुए, हो गया अपोज? नहीं हुआ। हमने कहा पढ़ा करो, हैं नहीं पढ़ेंगे, एक और सवाल नहीं लगाएंगे, हो गया अपोज। इस एटम के लिए ये क्या कहता है कि आप मेरी डायरेक्शन में अलाइन हो जाओ, या ऑलरेडी इस डायरेक्शन में है, इसकी बात मानेगा? ये कैस-, कैसे नहीं मानेगा? ये अपने मैग्नेटिक मोमेंट को क्या कर देगा, कम करने की कोशिश करेगा ना, उल्टा नहीं कर, एकदम से उल्टा थोड़ी कर पाओगे जाकर के, ये नहीं उल्टा कर देगा। ये भी तो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ये भी, अम, डंडा उंडा लेके आया, सोटा उटा लेकर के अपोज करोगे, लेकिन इतना नहीं कि अभी इनसे ऊपर हो जाओगे। सुनिए ध्यान से, ये मैग्नेटिक मोमेंट को कम करेगा। कौन कर रहा है मैग्नेटिक मोमेंट प्रोड्यूस क्यों हो रहा है? इलेक्ट्रॉन के मोशन से। या तो इलेक्ट्रॉन स्लो हो जाए या तो कम रोटेशन करे, कुछ भी करे, वो, वो तरीका है। इलेक्ट्रॉन एडॉप्ट क्या करेगा वो अलग की बात है, ठीक है भाई। कहीं देर करना है, मान लिया आपको यहाँ आना है, अब आपको अपोज करना क्या तरीका होता है? हम सौर के घर चले गए थे, हम थोड़ा पानी पी रहे थे, कापी मिल नहीं रही थी, कहीं ना कहीं से हुआ ना, ठीक है। अब सुनिए, यानी इसका मोमेंट कितना हो गया, एक कम हो गया थोड़ा सा, डेल्टा एम। ये बढ़ाना चाहता था ना, ये क्या, ये क्या चाहता है कि आप इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करो, और इसका मैग्नेटिक फील्ड ऑलरेडी इस डायरेक्शन में है, तो ये इसको बढ़ाना चाहता है, तो ये क्या करेगा, कम करेगा। हम तो नहीं बढ़ाएंगे, अपना काम करो, कोई फायदा है आपका, तो ये कम कर देगा। अब जरा इसके लिए क्या, क्या करेगा, ये कहेगा कि भाई हम इधर जा रहे हैं तो उधर, इधर, उधर, उधर, इधर चलो, तो नीचे चलो, नहीं चलेंगे, तो क्या करेगा, हम तो तुम्हारा विरोध करेंगे, तुम जिधर जाओगे उधर नहीं जाएंगे। तो क्या करेगा, ये वैल्यू बढ़ गई ना, तो चेंज हुआ कि नहीं हुआ? किधर ज्यादा बढ़ी? अपोजिट। लेकिन दोनों क्या एक दूसरे को न्यूट्रल कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं ना। तो चेंज कितना हुआ है? तो चेंज हुआ है डेल्टा एम डैश, वो टू डेल्टा एम हुआ है ना। और चेंज ज्यादा किस डायरेक्शन में हुआ है? मैग्नेटिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में। इसलिए अपोजिट डायरेक्शन में ये मैग्नेटाइज होता है, लेकिन फीबल होता है, हल्का होता है ना, क्योंकि ये भी तो थोड़ा काम कर रहा है ना। समझे बात है?
डायरेक्शन में कम होता उतना ही हटेगा।
अपोजिट भाई उतना ही तो होगा ना, उसका खुद का नेट मैग्नेटिक फील्ड कितना होना चाहिए भाई? इलेक्ट्रॉन का स्पिन की जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, उनकी स्पिन की जो स्पीड है वो कम नहीं हो सकती। एक इधर मूव करेगा तो दूसरा उधर मूव करेगा, क्योंकि एटम का जो खुद का नेचर है कि नेट मैग्नेटिक मोमेंट कितना होना चाहिए उसका, जीरो। अगर कहीं से सेम चेंज नहीं होगा ना तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो उसका होगा नहीं, ठीक है। तो यानी जितना इसमें कम आएगा उतना इसमें बढ़ जाएगा। तो अब बताइए मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में चेंज ज्यादा हो रहा है कि अपोजिट डायरेक्शन में ज्यादा हो रहा है? यानी कि ये जो डायामैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं वो कौन होते हैं? जिनके आउटर मोस्ट सबसेल में इलेक्ट्रॉन्स पेयर में होते हैं, उनके अंदर खुद का नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो होता है, और जब magnetic field external magnetic field में रख देते हैं तो वो according to Lenz rule, according to Lenz rule ये उसको अपोज करते हैं। और अपोज करने का तरीका ये होता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में है वो अपने मोमेंट को कम कर देता है। कम करने का तरीका अलग-अलग है। इलेक्ट्रॉन को कम करने का तरीका क्या है? वो अपने स्पिन की स्पीड को कम कर दे, या वो अपना जो ओरिएंटेशन है, वही बात हुई, अगर स्पीड को कम कर देगा तो जो चक्कर एक सेकंड लगता है वो थोड़ा ज़्यादा समय लेगा, और ये उसको बढ़ाने की कोशिश करता है। समझ में आ गई बात? तो ये डायमैग्नेटिक सब्सटेंस का नेचर होता है। नोट करिए इसको, लिखवा नहीं रहा हूं मैं, थ्योरी आपको अपने आप लिखनी है, ठीक है। देखिए इसकी प्रॉपर्टीज कई तरीके से सोची जाती हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी, अगर एक्सटर्नल फील्ड में रखने पर ये क्या कर रहा है, एक्सटर्नल फील्ड में रखने पर ये एक्सटर्नल फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में फीबली हल्का सा ये मैग्नेटाइज होता है, ठीक है। तो पहली प्रॉपर्टी लिख लीजिएगा, when placed in an external magnetic field, when placed in an external magnetic field, a diamagnetic substance develops, a diamagnetic substance developed. ये बोर्ड के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, पिछले साल ये हटा दिया गया था सिलेबस से, ठीक है। लेकिन जो आपके नीट वगैरह जो कॉम्पिटेटिव में छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये दिक्कत यहाँ क्रिएट करते हैं। A diamagnetic substance develops feeble magnetization, feeble, F double E, feeble magnetization in the opposite direction of the applied magnetic field, in the opposite direction of the applied magnetic field. Reason बता चुके हैं हम क्यों रीजन हुआ, ठीक है। ये तो नंबर वन इसकी प्रॉपर्टी हो गई, मैं लिख नहीं रहा हूं कि मेरी राइटिंग बड़ी गंदी है। नंबर टू देखिए, जब ऐसे सब्सटेंस को, इधर देखिए, जब ऐसे सब्सटेंस को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो मैग्नेटिक लाइंस उसके अंदर से पास तो होंगी होंगी। तो ये करता क्या है देखिए ध्यान से, ये अपोज करने का तरीका क्या है। ये आपका डायमैग्नेटिक सब्सटेंस है, इसको हमने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा। ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, डायग्राम बढ़िया नहीं बनेगा लेकिन अब बना ही लीजिएगा। ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, ठीक है। ये मैग्नेटिक लाइंस हैं, एक दो तीन चार पाँच। अब चूंकि बिल्कुल ये बीच में रखा है तो एक हाथ क्वेश्चन तो लगाने ही पड़ेंगे। अब टीचर आके सर में खड़ा हो गया, लगा, मैं लगा लिया sir, A plus B whole square, A square plus B square plus two A B, हल्का वाला क्वेश्चन। तो एक आध लाइन है तो इससे पास होंगी नहीं होंगी, लेकिन और लाइनें एक, थोड़ा दूर बनाइए, एक दो तीन चार, ये क्या करता है, इन लाइंस को बाहर से निकालता है, ये बाहर कर देता है, जाओ अपना काम करो। कहीं क्लास चलो, बोले बता देना उनका पेट खराब था, थोड़ी देर बाद आएंगे, पानी पीने गए थे, कॉपी लेने गए थे, ये लो। ये एक्सपेल कर देता है। और नॉर्थ सामने क्या क्रिएट करता है, नॉर्थ, और साउथ सामने साउथ क्रिएट करता है। यानी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर मैग्नेटिक लाइंस को एक्सपेल कर देता है, अपने अंदर से नहीं जाने देता है, ठीक है। लिखिए जरा नंबर टू लिखिए, when diamagnetic material, when diamagnetic material, material कहो रॉड कहो जो भी कहो, material is placed in a magnetic field, then it expelled, it expelled या repelled, it expelled करिए, expel कर देता है, रिपेल कर देता है, it repelled the magnetic lines, the magnetic lines, यानी इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन क्रिएट होगा बहुत लेस होगा, बहुत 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 लेस होगा, ठीक है। तो लिखिए, अ, the magnetic induction, the magnetic induction inside the material becomes very less. The magnetic induction inside the material becomes less than the, ऐसे लिखिए, becomes less than the magnetizing field, magnetizing field, magnetizing field. मतलब इसके अंदर जो मैग्नेटिक इंडक्शन होता है वो मैग्नेटाइजिंग फील्ड की कंपेयर में बहुत लेस होता है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, लिखना नहीं है आपको। आप जानते हैं ये रखा कहां पर है, ये कहां पर रखा जाता है? एक्चुअली ये सोलेनाइड के अंदर रखा जाता है। जो भी एक्सपेरिमेंट किए गए वो सोलेनाइड के अंदर रखे गए, ठीक है, क्योंकि सोलेनाइड के अंदर जो होता है ये जो चारों तरफ का मीडियम डिस्टर्ब नहीं करता। तो अगर सोलेनाइड के अंदर रखा तो सोलेनाइड जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है वो कितना करता है? एच करता है ना। लेकिन मीडियम क्या करता है, उसको म्यू नॉट टाइम्स कर देता है, और ये मैग्नेटिक फील्ड आपको बाहर मिलता है। यानी कोई भी मटेरियल अगर उस इन, उस सोलेनाइड के अंदर जाएगा तो उसको ये अवेलेबल वहां होगा ना, तो उसी के अंदर ये भाई साहब तो रखे हुए हैं। तो ये पूरा का पूरा Magnetic Material क्या करता है, ये, ये मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, इसको मैग्नेटाइज करने की कोशिश करता है। लेकिन ये तो ठहरे डायमैग्नेटिक, हम तो नहीं सुधरेंगे, हम्म? हम तो डूबे हैं श्रम संग, तुमको भी ले डूबेंगे। तो ये भाई साहब क्या करते हैं, ये एक्सपेल करते हैं, और कितना एक्सपेल करते हैं, टेन टू पावर फाइव लाइंस में से कहीं एक लाइन पास होने देते हैं अंदर से, एक आधा, और सब बाहर से निकाल देते हैं, ठीक है। तो ये डायमैग्नेटिक सब्सटेंस की दूसरी प्रॉपर्टी होती है। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, देखिए अब डायमैग्नेटिक सब्सटेंस टाइप का स्टूडेंट क्लास में पहुंचा, सबसे आगे वाली लाइन पे चश्मा लगाए लगाए मोटे मोटे चश्मे वाले अच्छे वाले स्टूडेंट बैठे हुए, नहीं कुछ अच्छे पीछे बैठते, कोई मतलब ऐसा नहीं कि पीछे बैठने वाले गंदे ही होते हैं, बीच में थोड़ा वो वाले होते हैं, थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, और पीछे अपना तफड़ी करने वाले होते हैं, ठीक है। ये कहाँ, अच्छा सबसे ज़्यादा टीचर की निगाह किधर रहेगी? <laughs> जनरली किधर रहती है? आगे वालों पे क्या काम कर रहे हैं। यानी स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पर है? आगे। तो ये जो डायमैग्नेटिक किधर बैठेगा, आगे या पीछे? यानी कि ये भाई साहब जब भी होते हैं तो किधर भागते हैं, ये वीकर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ भाग जाते हैं, कि जहां मैग्नेटिक फील्ड वीकर है। और मास्टर भी कम नहीं है, मास्टर बोले तो मैग्नेटिक फील्ड कम नहीं है, वो पीछे से घूमता है, वो मास्टर करता है, गलत बात है। मैग्नेटिक फील्ड के हिसाब से सबसे पहले किसको फील्ड क्रिएट होना चाहिए, स्ट्रांग कहाँ होना चाहिए? हाँ, तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, जब भाई साहब को यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो ये वीकर मैग्नेटिक फील्ड में भाग जाते हैं, हैं उधर पीछे चलो, पीछे बैठे चल के, या चलो हैं लिखिए, when placed in a non uniform magnetic field. Next point लिखिए, when they placed in a non uniform magnetic field, non uniform magnetic field, a diamagnetic substance moves from stronger to weaker part of the field. The diamagnetic moves from stronger to the weaker part of the field.
Stronger to the weaker part of the field. ये स्ट्रांगर से वीकर की तरफ भागते हैं। रीजन समझ में आ ही गया होगा। जैसे एग्जाम्पल समझिएगा, मान लिया हमने एक मैग्नेट लिया, ये मैग्नेट है, जरा समझिएगा, ये मैग्नेट है, ठीक है, और दूसरा हमने ये मैग्नेट लिया, दो मैग्नेट पास पास रखे। ये ध्यान रखिएगा, मैग्नेट का सबसे ज़्यादा जो मैग्नेट जो स्ट्रांग होता है फील्ड उसके सेंटर पे होता है दोनों जगह, यहाँ पर। अब यहाँ पर हमने एक डाई मैग्नेटिक सब्सटेंस ऐसे रख दिया, ऐसे इसके अंदर एक लिक्विड भर दिया उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर कैसा वीक, यहाँ पर फील्ड कैसा है, वीक है, और यहाँ कैसा फील्ड है, स्ट्रांग है। आपने ये एक रख दिया एक कटोरा टाइप का, उसके अंदर कोई भी लिक्विड फॉर्म में भर दिया उसको उठा करके, तो ये भाई साहब क्या करेंगे, यहाँ पर ज़्यादा हम यहाँ इकट्ठा ज़्यादा हो जाएंगे और यहाँ थोड़ा बहुत रहेंगे, यहाँ इकट्ठा हो जाएंगे, स्ट्रांग से हटके वीकर पार्ट में हो जाएंगे, ठीक है। तो ये इनकी प्रॉपर्टी होती है। डायमैग्नेटिक स्टूडेंट नहीं, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस, स्टूडेंट ने लिख देना, पता चला स्टूडेंट ज़्यादा याद हो गया, डायमैग्नेटिक स्टूडेंट। अब आप अपने आप को चेक कर सकते हैं, you are diamagnetic student, paramagnetic student और फेरोमैग्नेटिक स्टूडेंट। अभी अपने आप चेक कर सकते हैं, ठीक। लिखिए नेक्स्ट पॉइंट, लिखिए ससेप्टिबिलिटी। इसकी ससेप्टिबिलिटी कैसी होती है? ये भैया उसको, इसको हम बनाइए यहाँ पर, तो एक जैसा तुमने बना दिया। इसकी ये एक्चुअली में देखिए ये ससेप्टेबल तो होता है लेकिन अपोजिट होता है, तो इसकी ससेप्टिबिलिटी कैसी होती है, निगेटिव होती है। तो लिखिए, तो नेक्स्ट लिखिए suscept-, its susceptibility is negative, its susceptibility is very small and negative, its susceptibility is very small and negative. एक तो स्मॉल होता है और नेगेटिव होता है। मैं खुलेआम विरोध नहीं करता टीचर का, चुपचाप कहेगा नहीं सवाल लगाएंगे, कॉपी खो गई, ऐसा कुछ बताएंगे जैसे कोई ज़्यादा पिटाई भी ना पड़े। यानी कि ससेप्टिबिलिटी बोले तो chi m is greater or equal to minus one and less than zero, मतलब बहुत स्मॉल होती है लेकिन नेगेटिव होती है, क्योंकि उल्टी डायरेक्शन में ये मैग्नेटाइज होता है। ये हो गई इसकी ससेप्टिबिलिटी। अब लिखिए रिलेटिव परमिबिलिटी। नेक्स्ट आता है इसकी relative permeability, relative permeability, permeability, वो स्पेलिंग गलत ना हो इसलिए पूरा पूरा लिखना पड़ता है। रिलेटिव परमिबिलिटी, इसमें एक रिलेशन आएगा, ससेप्टिबिलिटी परमिबिलिटी में रिलेशन है, उसको अभी हम बात करेंगे। तो रिलेटिव परमिबिलिटी होता है म्यू आर, म्यू आर की वैल्यू होती है वन प्लस काई एम, ये रिलेशन होता है।
अब जरा समझिएगा, आपके काई एम की वैल्यू अधिक से अधिक कम से कम कितनी है? माइनस वन, कम से कम, कम से कम कितनी है? जीरो, अरे <laughs> माइनस वन, तो म्यू आर कितना हो जाएगा? जीरो। और फिर अधिक से अधिक कितनी है? जीरो, तो इसमें कम से कम अधिक से अधिक इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी?
इक्वालिटी नहीं लगी, इक्वालिटी नहीं लगी
वन है ना, जीरो नहीं होता है ना,
ना, जीरो टेंड्स टू जीरो।
मतलब जीरो नहीं होता है ना, थोड़ा बहुत उसमें होता है, ससेप्टिबिलिटी थोड़ी बहुत होती है उसमें, ऐसा नहीं कि मतलब पॉजिटिव भी होती थोड़ी बहुत, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होती है, एग्जैक्ट जीरो हो भी नहीं सकता ना। कोई भी मटेरियल, कोई भी Magnetic Material अगर है, वो चाहे उस डायरेक्शन में हो चाहे अपोजिट डायरेक्शन में हो, बिल्कुल जीरो उसकी वैल्यू नहीं हो सकती है। तो जो म्यू आर की वैल्यू होती है वो अब जरा इससे निकाल लो ना, आप मैथमेटिक्स लगा लो, देखो इधर सुनिए, काई एम नहीं, हाँ हमने क्या कहा, chi M is greater or equal to minus one less than zero है, इसमें वन प्लस करो, सब में करोगे ना वन प्लस, तो इधर क्या हो जाएगा, zero is less or equal to one plus chi M is less than one. इस काई पे कंफ्यूज मत होना, इसके अपना अपना जिसका जो मन आया, कोई काई कहे, कोई चाई कहे, कोई साई कहे, हैं, कोई अनूप जलोटा कहे, हैं, कोई जीटा कह रहा है, कोई पीटा कह रहा है, कुछ भी कह रहा है, ठीक है। हाँ, ये आपका रिलेटिव परमिबिलिटी है, is greater equal to zero less than one, यानी इसमें जो रिलेटिव परमिबिलिटी है वो जीरो से लेकर के वन के बीच में होती है, ठीक है। जब यह इक्वल टू जीरो नहीं होता तो इक्वल टू वन कैसे हो जाएगी भाई? हमने ये यहाँ से निकाल लिया ना मैथमेटिकली, तो वो इक्वल टू वहाँ नहीं है तो इक्वल टू यहाँ भी नहीं होता है। नेक्स्ट लिखिए effect of temperature, effect of temperature, effect of temperature. देखिए पहले इसका मतलब समझिएगा। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड हो करता क्या है? एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड करता क्या है? अपनी डायरेक्शन में अलाइन करता है, ठीक है। और किसी भी मटेरियल में जो एटम्स होते हैं उनमें जो इलेक्ट्रॉन का ओरिएंटेशन होता है, जो इलेक्ट्रॉन का स्पिन होता है, उसकी वजह से एक मैग्नेटिक फील्ड होता है। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उनमें आपस में टक्कर होगी, टक कोलिजन होगी। कोलिजन होने से उनका ओरिएंटेशन है, उनका स्पिन चेंज हो सकता है, तो मोमेंट चेंज हो सकता है। इन भाई साहब के पास मैग्नेटिक मोमेंट होता कितना है? जब जीरो होता है तो बढ़ाए रहो टेम्परेचर, क्या फ़र्क पड़ता है? कि ना सर बहुत गुस्सा हो रहे तो लोगों ने तो गुस्सा <laughs> क्या फ़र्क पड़ता है, हमको काम ही नहीं करना।
कहें तुमको डांटेंगे डांटेंगे डांटेंगे। <laughs> इसे बहुत बहुत सारे देख लिए हमने, क्योंकि इन्हें तो अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटाइज होना है, सर क्या कर लेंगे, तो इसका टेम्परेचर में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो नेक्स्ट लिखिए, susceptibility is independent of temperature. Susceptibility is independent of, भाई टेम्परेचर पे तब फर्क पड़ेगा ना जब इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड हो, मैग्नेटिक मोमेंट हो। जब मैग्नेटिक मोमेंट है ही नहीं है, उन्होंने पहले कह दिया हम नरेगा में काम करते हैं साहब, हम पढ़ेंगे पढ़ेंगे नहीं, क्या दिक्कत तुमको, हो गुस्सा। तो लिखिए susceptibility is independent of temperature, temperature पे ये इंडिपेंडेंट होती है, ठीक है। तो ये आपका मेन मेन प्रॉपर्टीज किसकी हैं, डायामैग्नेटिक सब्सटेंस की, ठीक है, नोट करिए।